रितिक ने लिया बॉलिवुट के दबंग सल्मान खान से पंगा जी हाँ, रितिक रोशन ने सल्मान खान से छीनली फिल्म ये तो सभी को पता है कि बॉलिवुट के सुल्तान इस समय फिल्म ट्यूब लाइड में बेहत बिजी है फिल्म का दूसरा शिड्यूल मनाली में हो रहा था, जिसकी कई तस्वीरे सोशल मीडिया में वाइरल भी हुई थी जानकारी दे दे कि सल्मान खान ट्यूब लाइड की शूटिंग के बाद टाइगर जिन्दा है और फिर उसके बाद दबंग 3 की शूट में बिजी हो जाएंगे जिस वज़े से फिल्म Race Series की फिल्म Race 3 के लिए उनके पास समय नहीं है जिस वज़े से Race 3 के makers उनका जादा इंतजार नहीं कर सकते सूत्रूं के अनुसार रितिक रोशन ने Race 3 में दिलचस्पी दिखाई उन्हें स्क्रिप्ट भी पसंद आई लिहाज़ सल्मान को हटा कर रितिक को फिल्म में लिये जाने की चर्चा है गौर हो के रितिक रोशन काबिल की शूटिंग लगभख खत्म कर चुके हैं क्रिशफोर शुरू होने में समय है बच्चे हुए समय में वेरेज 3 की शूटिंग कर सकते हैं इसलिए रितिक ने फिल्म के लिए हामी भड़ती है इसके अलावा ये भी बता दे कि रितिक जल्द ही फिल्म काबिल के प्रोमोशन में लगने वाले हैं NMF News की रिपोर्ट